हाई फ्रेंड्स गुडीबनिंग नमस्कार स्वागत है आपका आपके अपने चाले टोल नॉलेज़ पे दोस्तों लगतार आप पूछ रहे थे कि कट ओफ क्या होगी कब तक आएगी अधिकारिक जो साशना देश अभी कब तक आएगी तो आपका इंतजार खत्म हो चुका है यह अधिकारिक है आप देख रहे होंगे इस्क्रिन पर मैं पूरा पढ़ देता हूं एक बढ़ देखें फिर चर्चा करते हैं प्रेशक चंद सेखर अभीसे सचीव उत्तर प्रदेश आसन ठीक है न सेवा मैं निदेशक स्यार्टी है यह सचीव पी अन्प आपका हो गया बेशिक शिक्षा विवा अन्भाग चार लखनव दिनांग साथ जन्वरी 2019 यानि आज की बात है अब विश्य देख लें उत्तर प्रदेश बेशिक शिक्षा परिशत द्वारा संचारित परिसीदिय प्राथमिक बिद्यालें है तू सायक अद्यावक भरती परिच्षा 2019 मे जिसके द्वारा सहायक अद्यावक भरती परिच्षा 2019 में निर्गत साशनादित संख्या यह जो नंबर होता है दिनांग 1228 करम में परिच्षा निर्णामेत। यह निम्तम उत्रिनक निजारित किया जाता है यह निम्तम उत्रिनक मात्र साइक भरती परिछा दोगा, केवल इसके लिए किया गे, आप देख लें कितना होगा, समान भर गया निजेनरल कड़ेगरी क्या होगा, आप देख लें, 150 में से आपको 97 अर्था 65% यह अधिक अंग अगर आपका 97 नंबर से ज्यादा आता है यह 65% में, आप उत्रिनक होसित किया जाएंगे, अगला देखिए, अगर आप और कटेगरी के हैं, यह अन्य शमस्त आरक्षित पर के अभियरतियों को पुढ़ांग 150 में से 90, यानि 60% लाने पे आपको उत्रिनक होसित किया यानि जन्रल की जो रहने वाली है वो 97 और उससे ज्यादा है तो आपको उत्रिन माना जाएगा, और अगर आप काटेगरी है आपके पास तो 60% यानि 90 नंबर आपको लाने होंगे, उप्रोक्त का एवं खा के अधार पर उत्रिन अभियरति उन्हतर जारिक्तियों के विरु इस दिम सपल होने वाले कुल अभियरति के अधार पर उत्तर बेसिक पदों के सिवनिमामली, 1981 यानि चलो यह अपने नियम की बात कर रहे है, तो सबसे बड़ी चीज है कि एक चीज आप जान जाए, अगर आप जन्रिक्टी में हैं तो आपको लाने हैं एक सो पचास में से 97 तो आसा में जूम कर देता हूं तक यह और अच्छे से देख पाएं ठीक है अगर आप जनल कटेगरी में है समानबर के विदियो कितना चाहिए तो 150 में से तो वैसा ना समझे फेक है सार कुझे आप देख सकते हैं यह भी का है तो दोस्तों यह सारी चीजे थी अगर आपको अच्छा लगा होगा वीडियो तो लाइक तो बनता है तो लाइक अबसे करते हैं नए तो सब्सक्राइब भी कर ले और आद देखने बहुत बहुत धन्यव सब्सक्राइब होगा है